अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम देखेंगे लखनवी कवाब और शामी की रेसिपी जिसके लिए सबसे पहले हमें एक कुकर में पाव किलो मटन ले लिजिए और दो सूखी मीच आड़ किजिए फिर एक चम्मच लाजमी स्पाउडर और एक चम्मच पिसा हुआ अध्रत लेशन का पेस्ट आड़ कर लिजिए और एक चम्मच नमक आड़ करके पौना ग्रास पानी दाल लिजिए और उसे पांसे चे मिनित तक पकने के लिए छोड़ दें फिर एक वेजर में आधा किलास पानी दे दिए और एक बाउल चनिय की दाल आड़ कर लिजिए उसे दो से तीन में तक पकाईए और एक बाउल में ले लिए फिर इस दाल को कुकर के मिक्सर में आड़ कर लें और थंड़े होने के बाद एक मिक्षी जाल में दाल के पीस लें अच्छे से पीस लेने के बाद उस मिक्सर में डाइमन या राउन शेट के कबाब बना लें और उसे डीप फ्राइ करें जब आपका ख़बाब अच्छे से पक जाएगा तो ब्राउन या रिट करेर हो जाएगा तो उसे कड़ाई से निकाल लें और गर्मा गरम सर्ब करें या आप इवनिंग शनाक्स में भी ले सकते हो और खाने में खाने के साथ भी ले सकते हो तो हमारा गर्मा गर्म होट होट हवाब तैयार तो दोस्ता अगर आपको ये रिसीपे अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए और कमेंट कीजिए और अगर आपको अच्छी नहीं लगी हो तो दिस्लाइक भी खर सकते हो वस्सलाम आपका अपना चैनल इसलाम आमबूद